देखेंगे कि रेंज breakout किस प्रकार से होता है पंद्रह मिनट के कैंडल पे, ठीक है। तो ये जो रेंज breakout है इसको मैंने जो है अपने घनश्याम सर से सीखा है और ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है दोस्तों। निफ्टी, banknifty में, Option trading में और स्टॉक में भी बहुत अच्छा वर्क करता है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको जो है क्या करना है, जो फर्स्ट पंद्रह मिनट की जो कैंडल बनती है ना, अगर उसके अंदर कोई रेंज बनती है तो उसे हमें कैसे ट्रेड करना है। दोस्तों ये सिक्स मूविंग एवरेज है, रेनको मूविंग एवरेज, और इसमें इससे हमें ये फ़ायदा होता है रेनको मूविंग एवरेज से कि मार्केट जहाँ पे ओपन होती है वो पोजीशन हमें अपने आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस बना के दे देता है, ठीक है। तो मार्केट जैसे आज ओपन हुई थी, ये है निफ्टी फाइनेंस सर्विस का चार्ट है, तो ये ओपन हुई थी लगभग उन्नीस हज़ार तीन सौ साठ के आसपास, ठीक है। तो मार्केट जो है अपनी ओपनिंग के ऊपर रहेगी तो मार्केट का ट्रेंड हो जाएगा अप ट्रेंड टू साइडवेज, ठीक है। मार्केट अपनी ओपनिंग के नीचे रहेगी तो ट्रेंड क्या हो जाएगा, sideways to down trend, ठीक है। तो आज की जो पंद्रह मिनट की कैंडल है, और आपको दोस्तों एक चीज़ आप अपनी कॉपी और पेन लेके लिख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। जो हमारी पंद्रह मिनट की कैंडल होती है, अगर आप कोई दूसरा इंडिकेटर यूज कर रहे हैं तो उस पंद्रह मिनट की कैंडल के फिफ्टी परसेंट को आपको मार्क कर लेना है। टोटल जितनी रेंज बनी है उसको आपको दो से भाग देके उसके जो है फिफ्टी परसेंट कैंडल को मार्क कर लेना है। और फिफ्टी परसेंट के पंद्रह मिनट की जो कैंडल रहेगी, अगर मार्केट की प्राइस फिफ्टी परसेंट से ऊपर है पंद्रह मिनट की कैंडल के, तो आपका जो ट्रेंड रहेगा आपको पुट बाई नहीं करना है। जब तक रेनको मूविंग एवरेज ग्रीन है तब तक आपको पुट बाई नहीं करना है और आपको क्या है कॉल में ही पोजीशन देखनी है, ठीक। और अगर जो पंद्रह मिनट की कैंडल बड़ी कैंडल बनती है, अगर वो उसके फिफ्टी परसेंट के नीचे मार्केट रहती है तो वहाँ पे हमें क्या करना है, कॉल बाई नहीं करना है, पुट की साइड में ही देखना है, ठीक है। तो हमारा ट्रेंड रहेगा sideways to down trend. तो अभी हम पाँच दिन का देखेंगे, ठीक। तो अब हमें क्या करना था, यहाँ पे पंद्रह मिनट की कैंडल बनी, एक कैंडल और ग्रीन बनी, उसके बाद ये रेड कैंडल बन गई, ठीक। ये रेड कैंडल ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हमें बाई कहाँ पे करना है, ये रेड कैंडल जो बना इसका लो को हमें मार्क कर लेना है, निशान लगा लेना है उनतालीस हज़ार छः सौ सड़सठ। इसके बाद जब भी ग्रीन कैंडल बनेगी तो हमें ट्रेड मारना है, या फिर जो पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक होगा तो हमें ट्रेड लेना है, ठीक। तो यहाँ पे मार्केट का ट्रेंड क्या है अभी, तो हमारा स्टॉप लॉस यही रहेगा, उन्नीस हज़ार तीन सौ अड़सठ का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। और हमें बाई कर कब करना है, उन्नीस हज़ार तीन सौ सत्तासी के ऊपर हमें बाई करना है। बाई करने के बाद हमें अपना या तो हमारा स्टॉप लॉस हिट होगा या मार्केट फिर हमें प्रॉफिट दे के जाएगी। तो ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, इसको आप जो है ट्रेडिंग के लिए फाइव मिनट का जो है टाइम फ्रेम बेस्ट रहता है, तो वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं और फिफ्टीन मिनट का भी आप उपयोग कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट जो है उन्नीस हज़ार तीन सौ सत्तासी से लगभग कहाँ पे गई है, उन्नीस हज़ार चार सौ तीस के आसपास। चार सौ तीस एक साइकोलॉजिकल पॉइंट है। चार सौ तीस के अगर ऊपर मार्केट जाती, चार सौ चालीस के ऊपर रुकती, तैंतीस के ऊपर रुकती, तो वहाँ से हमें और फास्ट मूव देखने को मिलता पचास से साठ पॉइंट, ठीक है। तो जहाँ पे ऑप्शन सेलर का जो है स्टॉप लॉस हिट होता है वो पॉइंट है उन्नीस हज़ार चार सौ तैंतीस, लेकिन मार्केट वहाँ से नीचे घूम गई, ठीक है। तो जब भी मार्केट जो है अपनी तीन कैंडल में हाई, पिछले हाई को तीन कैंडल के अंदर नहीं ब्रेक करती है, तो चौथी कैंडल पे आपको क्या है प्रॉफिट एक बार बुक कर लेना है, ठीक है दोस्तों। तो अब आइए देखते हैं कि नेक्स्ट डे हमें किस प्रकार से करना है। नेक्स्ट डे यहाँ पे क्या है, नेक्स्ट डे हमें क्या है, हमारी पंद्रह मिनट की कैंडल है, पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई लो हमें मार्क कर लेना है, ठीक है। और ये रेनको मूविंग एवरेज जहाँ पे ओपनिंग होती है वहाँ पे देता है। तो रेनको मूविंग एवरेज के जैसे ही ऊपर मार्केट गई, हमें यहाँ पे डरना बिल्कुल नहीं है, पोजीशन बनानी है, ठीक है। हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा, हमारा जो मार्केट ने लो रेंज मारा है वहाँ पे ट्रेड हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद जब तक ग्रीन कैंडल है फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे, तब तक हमें क्या है बने रहना है। जैसे कोई रेड कैंडल बनती है तो हमें प्रॉफिट को बुक कर लेना है, ठीक। पंद्रह मिनट का जो कैंडल होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको आप जो है नोट करके रख लीजिएगा। ये रेनको मूविंग एवरेज से ही अगर आप ट्रेड मारेंगे तब भी आपको जो है बहुत ही प्रॉफिट होगा। यहाँ पे हम देखते हैं रेनको मूविंग एवरेज पंद्रह मिनट के चार्ट के हाई लो को हमने क्या कर लिया, मार कर लिया, ठीक। पंद्रह मिनट के चार्ट कैंडल के लो को हाई मार कर लिया, ये ओपनिंग यहाँ बीचों बीच है। फिर मार्केट एक तीन रेड कैंडल बनाती है और फिर अपने ओपनिंग को टच करती है, फिर से मार्केट वहाँ पे डाउन मार देती है, ठीक। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि साइडवेज मार्केट पंद्रह मिनट की कैंडल को जब मार्केट दो या तीन बार काटती है तो उस दिन हमें समझना चाहिए कि मार्केट में जो है एक साइडवेज ट्रेंड है, तो वहाँ पे हमें ट्रेड नहीं लेना चाहिए। हमें सेकेंड हाफ में फिर बारह बजे के बाद हमें एक डाउन साइड का ट्रेंड देखने को मिला। तो यानी कि पंद्रह मिनट की कैंडल पे अगर मार्केट अपनी ओपनिंग के नीचे है तो हमारा ट्रेड क्या रहेगा, down trend to sideways, ठीक है। अगर पंद्रह मिनट की कैंडल का जो हाफ बीच का होता है उसको हम आधा मार्क कर लेंगे। पंद्रह मिनट की कैंडल के जो है फिफ्टी परसेंट को हमें मार्क करना है। अगर फिफ्टी परसेंट के ऊपर मार्केट की प्राइस रहेगी तो हमारा ट्रेड क्या रहेगा, अप ट्रेंड टू साइडवेज। अगर फिफ्टी परसेंट के नीचे है तो हमारा क्या रहेगा, sideways to down trade, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे ये हमें क्या हुआ, एक बहुत ही अच्छा देखने को मिला। फिर यहाँ पे हम देखते हैं पंद्रह मिनट की कैंडल ये हाई को इसने ब्रेक किया है, हमें एक दो कैंडल में एक अच्छा मूव मिल रहा है। उसके बाद फिर मार्केट साइडवेज चली गई, फिर बारह बजे के बाद मूवमेंट आता है। इसीलिए दोस्तों मैं बोलता हूँ कि मॉर्निंग में आपको क्या करना है, नौ बज के बीस मिनट से लेके दस बज के तीस मिनट की तक ही आपको जो है Option trading करनी है। उसके बाद आपको रेस्ट करना है। फिर बारह बजे के बाद अगर कोई मूव मिलता है तो फिर वहाँ पे हमें ट्रेड लेना है, ठीक है दोस्तों। इस तरह से जो है Option trading की जाती है। यहाँ पे हम देखते हैं कि पंद्रह मिनट की कैंडल, ठीक है, पंद्रह मिनट की कैंडल का जब तक हाई लो ब्रेक नहीं होगा तब तक अगर आप केवल इसी पे ट्रेंड करेंगे ना, अगर आप केवल इसी रेंज breakout पे ट्रेड लेंगे तो आपका बहुत पैसा बच जाएगा। आप यहाँ पे देखिए ये कै तारीख का चार्ट है, छः दिसंबर 2022 का चार्ट है। यहाँ पे देखिए फुल डे मार्केट पंद्रह मिनट की कैंडल के अंदर घूमती रही, तो ये मार्केट हमें क्या करता है, और अब फुल डे मार्केट जो है पंद्रह मिनट की कैंडल के अंदर घूमती रही। तो यहाँ पे आप क्या खरीदेंगे, चाहे कॉल बाई करेंगे चाहे पुट बाई करेंगे, आपका लॉस ही होने वाला है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से क्या करना है, हमें साइडवेज मार्केट से बचाता भी है, ठीक है, पंद्रह मिनट का कैंडल। अब हम दूसरे दिन देखते हैं, दूसरे दिन यहाँ पे मार्केट क्या हुई, पंद्रह मिनट की कैंडल को हाई लो हमने मार किया। यहाँ पे हमें मॉर्निंग में ही दो ट्रेड मिल गए थे, ठीक। ओपनिंग जैसे ब्रेक हुआ यहाँ पे हमें एक ट्रेड मिल गया, फिर मार्केट ने अपनी ओपनिंग को फिर से लो ब्रेक किया तो हमें यहाँ पे क्या दस ग्यारह बजे तक हमें दो ट्रेड मिल गए, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरह से जो है Option trading की जाती है दोस्तों, और आपको जो है ये रेंज breakout पे ही ट्रेडिंग मारनी है, ठीक है। अगर सबसे पहले एक चार्ट और देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम आपको बताते हैं, ठीक। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर मार्केट को नीचे जाना होता ना, तो ये जो रेड कैंडल इसने ब्रेक किया है, ये जो है ब्रेक करने के बाद तुरंत मार्केट एकदम नीचे चली जाती है। ये एक यू टर्न पैटर्न है, इसको मैं आप लोगों को सिखाऊंगा सैटरडे को, ठीक है, यू टर्न पैटर्न। तो इस तरह से मार्केट क्या है, जब तक पंद्रह मिनट की रेंज के बीच में मार्केट घूम रही है तो क्या होगा, ना हमें अप साइड का ट्रेड मिलेगा ना डाउन साइड का ट्रेड मिलेगा। तो हमें क्या करना है, पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई लो मार्क करना है। अगर मार्केट पंद्रह मिनट की कैंडल के लो के से ऊपर पोजीशन बना के जाती है, सिक्स ई एम ए के ऊपर जाती है, तो हमें कॉल साइड में क्या करना है, स्कैल्पिंग कर सकते हैं यहाँ पे हम। लेकिन अगर सोचें कि लेके बैठेंगे तो फिर हमारा लॉस होगा। यहाँ पे दोस्तों एक और हम देख लेते हैं, ये है हमारा दो दिसंबर 2022 का, ठीक है। अब हमने यहाँ पे ये मार्क कर लिया, ठीक, पंद्रह मिनट का कैंडल का मार्क किया। अब मार्केट को अगर नीचे जाना होता तो मार्केट ने ये जो कैंडल ब्रेक किया था इसको फिर मार्केट कभी दोबारा आके टच नहीं करती, तो हमें ट्रेंडिंग मार्केट नीचे मिल जाता। लेकिन यहाँ पे मार्केट गई, फिर अन, एक बार अंदर चली गई, फिर यहाँ पे काट दिया, यानी कि एक बार बाहर आई एक, फिर एक बार काटी अंदर चली गई दो, फिर एक बार चली गई ये तीन। जब मार्केट अपने पंद्रह मिनट की कैंडल को दो या तीन बार जो है हाई या लो को दो या तीन तीन बार काट देती है तो उस दिन हमें समझना है साइडवेज मार्केट है, उस दिन जो है आपको ट्रेडिंग बिल्कुल नहीं करनी है दोस्तों, Option trading बिल्कुल नहीं करनी है। आपको ये समझना है कि आज जो है ऑप्शन सेलर का दिन है और वो मार्केट को अप और डाउन, ऑपरेटर जो है मार्केट को अप और डाउन करके क्या करेंगे, आपको प्रॉफिट होने नहीं देंगे, तो उस दिन आप जो है बचिएगा, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ कि मार्केट एक हफ्ते में एक दिन ज़रूर ट्रेंडिंग होती है, ठीक है। तो आपको उसी एक दिन का इंतज़ार करना है, आपको पूरा दिन भर ट्रेड नहीं लेना। आपको पाँच मिनट की कैंडल अगर तीन कैंडल के अंदर breakout मिल जाता है तो आपको एक ट्रेड लेना है। अगर आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो आपको क्या करना है, अपना सेटअप बंद कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आज मैंने जो चीज़ें आपको सिखाई हैं रेंज breakout पे किस प्रकार से ट्रेड लिया जाता है, अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो आपका क्या है, आप ज़्यादा बाइंग से भी बचेंगे। आपको केवल दिन भर में तीन ट्रेड लेने हैं। एज ए प्रोफेशनल ट्रेडर अगर आप, आप प्रोफेशनल ऑप्शन बायर बनना चाहते हैं तो आपको दिन भर में केवल तीन ट्रेड लेने हैं। चाहे वो स्कैल्पिंग का लीजिए, चाहे आप फाइव मिनट के चार्ट पे लीजिए, चाहे फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे लीजिए, आपको केवल तीन ट्रेड ही लेने हैं। तीन ट्रेड ले में अगर आपको प्रॉफिट मिलना होगा तो मार्केट अगर जो है ट्रेंडिंग मार्केट निकल गई, चाहे अप साइड में या डाउन साइड में, तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट दे के जाएगी। अगर आप एक दिन में बीस ट्रेड, पंद्रह ट्रेड, तीस ट्रेड, चालीस ट्रेड लेंगे तो आपका क्या होगा, लॉस ही होगा। दोस्तों मैं एक दिन में केवल तीन ही ट्रेड लेता हूँ, इसलिए मैं आपको सिखा रहा हूँ कि एक दिन में आपको तीन ट्रेड लेने हैं। हमारा भी स्टॉप लॉस होता है। कुछ जो है यूट्यूबर ऐसे हैं कि जो बोलते हैं कि जहाँ से मैं बोलता हूँ वहाँ से मार्केट जो है ऊपर और नीचे जाना शुरू हो जाती है। दोस्तों मार्केट किसी के कहने पे ऊपर और नीचे नहीं जाती है, ये हम आपको बता देना चाहते हैं। मार्केट जो है जब वहाँ पे ख़रीदारी होती है स्टॉक्स में, जब कोई ख़रीदता है या जब कोई सेल करता है, तब उससे जो है मार्केट ऊपर और नीचे जाती है। जब एफ I और डी I अपनी बिग क्वांटिटी जो है सेल करते हैं या बाई करते हैं, और हमारे और आपके कहने से ना मार्केट ऊपर जाती है ना नीचे जाती है। ठीक है दोस्तों, अगर ऐसा होता तो हम एक बार बोलते कि मार्केट नीचे चली जाए और वहाँ पे जो है हम क्या करते अपनी प्रॉपर्टी बेच के सारा पैसा लगा सकते थे। लेकिन दोस्तों मार्केट ऐसा बिल्कुल नहीं करती है। जो ऐसा बोलता है कि मार मेरे कहने से मार्केट हमेशा ऊपर जाती है, मेरा तीन महीने में कोई स्टॉप लॉस नहीं हिट हुआ, मेरा दो महीने से कोई स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, आप हमारे जो है पेड कोर्स को ज्वाइन करिए, तो ऐसे टीचरों से सावधान रहिए। दोस्तों यूट्यूब पर बहुत ही अच्छे अच्छे टीचर हैं जो फ्री टीचिंग देते हैं, जैसे कि हमारे घनश्याम सर हो गए, सुनील मैगलानी सर हो गए और मनीष सर हो गए, सुभाषी सर हो गए। उनकी आप अगर डेली एनालिसिस की वीडियो देखेंगे तो उससे ही आपको जो है बहुत अच्छा ज्ञान मिल जाएगा ऑप्शन बाइंग का और सेलिंग का। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों और मित्रों के साथ जरूर शेयर करिएगा। मेरा कोई पेड कोर्स नहीं है, मेरा कोई पेड चैनल नहीं है। दोस्तों मार्केट को मैं हमेशा same by candle stop loss के साथ जो है ट्रेडिंग करता हूँ। अगर ये सारी चीज़ें सीखनी है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों एक दिसंबर से मैंने ऑप्शन सीरीज़ की क्लास शुरू की है। अगर आपको ऑप्शन सीरीज़ सीखनी है किस प्रकार से की जाती है तो मैं आपको चार सेटअप बताऊंगा, जिसमें से मैंने तीन सेटअप बता दी है, एक सेटअप बाकी है जिसको कि मैं अगले मंडे को या संडे को बताऊंगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों और मित्रों के साथ जरूर शेयर करिएगा, अपना ढेर सारा प्यार दीजिएगा। Have a great day, thanks for the watching video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।